नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दिलीप पारिक, एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ WeBankers के इस चैनल पर और मेरे साथ में है वेद माथुर सर, जो कि जाने माने पूर्व बैंकर हैं, बैंक ऑफ पोलमपुर के राइटर हैं और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। हमने पिछली बार बात करी थी कि हमारे देश की वित्त मंत्री सीतारमण ने यह घोषणा की थी कि सरकारी बैंकों का प्राइवेटाइजेशन किया जाए और ये नौबत क्यों आई इस पर हमने चर्चा करी और साथ ही ये जाना कि इसके क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। वेद माथुर जी ने हमें ये बताया, लेकिन इस बार हम ये जानना चाहेंगे कि यूनियन को क्या तकलीफ है, बैंक कर्मचारियों को क्या तकलीफ है और इस पूरे समायोजन को किस तरीके से रोका जा सकता है, इस दृष्टिकोण को। तो हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे वेद माथुर जी कि ये जो प्राइवेटाइजेशन हो जाता है अगर सरकारी बैंकों का, तो इसमें कर्मचारियों को क्या तकलीफ है और उनको अभी सरकार से क्या दिक्कत है?
देखिए, कर्मचारियों के एंगल से मैं ये कहना चाहूँगा कि एक कर्मचारी जो सरकारी कर्मचारी या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग का कर्मचारी है 10 साल 20 साल से, अचानक एक दिन आप उसे कहते हैं कि कल से तू प्राइवेट बैंक का एम्प्लॉई है, प्राइवेट सेक्टर का है, तो उसको प्राइवेट सेक्टर में जाना नहीं था, उसको जॉब सिक्योरिटी चाहिए थी, उसको इस तरह का जॉब चाहिए था।
हम्म।
तो उसने चार साल, पाँच साल, सात साल दिल्ली में एक कमरा लेके या कहीं और एक कमरा लेके मेहनत की, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्लियर किए और फिर वो बैंक के अंदर आया।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो आप उसको जबरन उसके जॉब को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, पहली बात।
हम्म।
दूसरी बात, आपके पास बहुत सारे बैंक हैं, तो आप मर्जी से किसी कोई आपका क्राइटेरिया नहीं, आप किसी भी बैंक को प्राइवेटाइज कर देंगे तो ये ठीक नहीं है। और जैसा मैंने आपसे पिछले एपिसोड में भी कहा कि आप किसी का जबरन धर्म परिवर्तन नहीं कर सकते हैं।
हाँ।
एक बात मैं बड़ी सामान्य सी कह रहा हूँ, मैं अपने ऊपर भी लेके कहूँगा कि मैं एक बहुत ही हम्बल और सामान्य परिवार से आता हूँ। मुझे एक पब्लिक सेक्टर बैंक के अंदर नौकरी मिली जिसके लिए मुझे कोई कोचिंग नहीं लेनी पड़ी, मुझे कोई कहीं सिंपल मैंने बीएससी किया और मैं बैंक के अंदर जॉब पा गया। उस जॉब से एक आम आदमी के बच्चे को, यानी मुझे एक अभिजात वर्ग में, संपन्न वर्ग में शामिल होने का मौका मिला और उसी नौकरी की बदौलत मैं अपने बच्चों को अच्छे इंस्टीट्यूशंस में पढ़ा पाया और उनको योग्य बना पाया।
देखिए, अब वो ज़माना कुछ और था। उस ज़माने में तो प्राइवेट सेक्टर में भी अगर आप नौकरी के लिए, अ, मैं इस वक्त इशारा मेरा बड़ी नौकरियों की तरफ है, वो भी बिना कोचिंग के होता था, और चाहे सरकारी हो गैर सरकारी हो। और आज सरकारी बैंकों के अंदर एडमिशन के लिए भी उसी तरीके से कोचिंग होती है, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट खुले हुए हैं और सारा कुछ काम सेटअप हुआ है। नहीं, ये तो समय की बात है।
नहीं, इसमें पारिक साहब मैं आपको बीच में रोकना चाहूँगा कि यदि आप संपन्न हैं और अपने बच्चे को कोई आईआईएम में या किसी महंगे इंस्टीट्यूट में, आपको पता है आईआईएम की क्या फीस है, पहले उसकी कोचिंग के लिए पैसा चाहिए फिर वहाँ के लिए, जबकि बैंक के अंदर प्रोबेशनरी ऑफिसर या क्लर्क के लिए आज भी आदमी खुद की स्टडी से स्व अध्याय से बैंक में आ सकता है।
हम्म, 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 हम्म। हम्म। हम्म।
मैं सोचता हूँ बैंक में सत्तर अस्सी प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्होंने महंगी कोचिंग नहीं ली, ज़्यादा से ज़्यादा गाइड खरीद लाते हैं, उससे उनको हो जाता है। तो आम आदमी के बच्चे को आज भी आईआईटी और आईआईएम के दरवाजे खुले नहीं हैं और उसके बिना आपके पास प्राइवेट सेक्टर की नौकरियाँ नहीं हैं, सम्मानजनक नौकरियाँ। तो आपको यदि सामान्य जो लोग हैं, जैसा मैंने अपना उदाहरण दिया, बिना किसी कोचिंग, बिना किसी खर्चे के वो बैंक के अंदर आते हैं और अच्छी नौकरी पाते हैं। एक जगह मैंने सोशल मीडिया में बहुत अच्छी बात पढ़ी कि ये बैंकों की बदौलत ऐसा संभव हुआ कि एक आम आदमी का, गरीब आदमी का, निम्न मध्यम वर्गीय व्यक्ति का बच्चा बैंक के अंदर लगता है और वो बच्चा वो भी आज एयरपोर्ट पे दो सौ रुपये की चाय पी सकता है।
हम्म।
तो ये अच्छी बात थी, एक छोटी सी है दिखने में, लेकिन
हम्म हम्म। नहीं, ये तो अच्छी बात है। नहीं नहीं, ये तो वाकई बड़ा है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि प्राइवेट बैंक, देखिए अभी हम इसके ऊपर बात करें कि यूनियन जो थी उसको एक तकलीफ थी कि सरकार की नीतियाँ गलत है, सरकार गलत काम कर रही है, और बात बात में नारे लगा के लाल झंडे लेके खड़े हो जाते हैं कि सब सरकारी नीतियाँ बदलो ये। तो अब जब प्राइवेटाइजेशन हो जाता है, सरकारी बैंक से सरकार का नियंत्रण उनसे हट जाता है, तब तो उनके मन की बात कह दी, फिर क्या तकलीफ है?
देखिए बैंकों में क्या हो रहा है पिछले काफ़ी अरसे से कि बैंक के कर्मचारियों के साथ क्या इनजस्टिस हो रहा है कि वो जिस तरह की मेहनत करते हैं, जिस तरह की उनके जॉब के लिए स्किल चाहिए, जिस तरह की रिस्क है उनके ऊपर लोन देते हैं, यदि वो लोन बिगड़ जाता है तो इंक्वायरीज होती हैं, डिसिप्लिनरी एक्शंस होता है, उनके बार बार ट्रांसफ़र्स होते हैं ढाई साल तीन साल में।
हम्म हम्म।
तो इन सारी विपरीत स्थितियों को देखते हुए उनको जो वेतन और सुविधाएं मिलनी चाहिए वो नहीं मिल रही है, ये तो उनके पार्ट पे है। और कर्मचारियों के और यूनियंस के पार्ट पे क्या कमी है कि वो जनधन योजना हो या मुद्रा हो या एग्रीकल्चर के लोन हो, उसका वो विरोध करते हैं। कई बार मैं देखता हूँ कि सोशल मीडिया पे और दूसरे माध्यमों पे जो हमारे बैंक कर्मी हैं वो इन योजनाओं का मजाक उड़ाते हैं या आम ग्राहक का कई बार वो मजाक उड़ाते हैं, तो ये गलत है। तो दोनों तरफ से कुछ गलतियां थी, लेकिन क्या जिस तरह फादर सन की रिलेशनशिप होती है उसमें भी कई उतार चढ़ाव आते हैं, कई बार तनाव आते हैं, तो उन इश्यूज़ को सेटल किया जाना चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि मेरे यहाँ मक्खी बैठ गई और आप उसे उड़ाने के लिए मेरी गर्दन तलवार से काट दें, तो ऐसा नहीं है कि भई ये बैंक से हमारी नहीं बन रही है तो हम इसकी तलवार से गर्दन काट दें, तो वो उचित नहीं है।
अभी यूनियन क्या कर रही है फिर, जब यूनियन तो बहुत पावरफुल है और ख़ासतौर से दस यूनियन, चाहे वो एटक हो, इंटक हो या फिर सी टू हो, और इस तरीके की जो यूनियंस है दस मेन यूनियंस, वो क्या कर रही हैं फिर?
देखिए, मैं एक बात बड़े उससे कह रहा हूँ, विवादास्पद हो सकती है वो, कि यूनियंस जो हैं वो हरदम कर्मचारियों की स्ट्रेंथ से चलती थी, उनका जो मॉरल सपोर्ट होता था। आज ज़्यादातर जगह जो यूनियंस हैं उनके पास आम कर्मचारी का मॉरल सपोर्ट नहीं है। जो हमारा ख़ास तौर से युवा कर्मचारी है, युवा चाहे वो अधिकारी है, अधिकारी है या क्लर्क है, वो यूनियंस के साथ दिल से नहीं है।
हम्म।
कि वो जो चाहता है, जैसे वेतन समझौते में जो कुछ उसे मिला उससे वो सहमत नहीं है, वो कहता है मुझे कम मिला और इसके लिए यूनियन जिम्मेदार हैं। और इसी के कारण यूनियंस कमज़ोर हुई हैं। और यूनियंस से मुझे लगता है कि उनको जो उन्होंने लेफ़्ट की गोद में जाके वो बैठे हुए हैं, ये नहीं होना चाहिए, उनको लेफ्टिस्ट चेहरा नहीं रखना चाहिए। आपको क्या लेना देना राइट और लेफ़्ट से, आप निष्पक्ष रहिए और सिर्फ उन मुद्दों पे बात करिए जो मुद्दे बैंक कर्मचारी से संबंधित हैं। उदाहरण के लिए जैसे किसान आंदोलन है, जब आप सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में बैठे हुए हैं, एक तरह के गवर्नमेंट जॉब में है, तो आपको किसान आंदोलन से क्या लेना देना। यदि आप उसका समर्थन करना चाहते हैं तो बैंक की नौकरी छोड़ें, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का चुनाव लड़ें और संसद के फ्लोर पे जाके चिल्लाएं कि सब किसानों की जो भी मांगे हैं वो पूरी की जाए।
नहीं देखिए, इसमें ऐसा है कि ये तो पॉलिटाइजेशन हर जगह है। अभी आपने बोला कि वो लेफ्टिस्ट, लेकिन अभी जो नवंबर में स्ट्राइक हुई थी बैंकर्स की, उसमें भारतीय मजदूर संघ जो कि आरएसएस से सपोर्टेड है, उसने तो विड्रॉ ही कर लिया कि हमें तो कोई लेना देना नहीं, क्या समस्या उनकी नहीं थी। तो ये एक अलग बहस का मुद्दा हो सकता है। लेकिन फिलहाल अगर आपने ऐसा बोला है कि बैंक यूनियंस का इस तरीके से पार्टिसिपेशन, कर्मचारियों का थोड़ा सा विश्वास कम हुआ है और वो केवल फॉर्मेलिटी के लिए उसके मेंबर बने हुए हैं, तो वो जो आंदोलन उग्र तरीके से और सही तरीके से दिशा में चलना चाहिए वो नहीं चलना पड़ रहा है। ऐसी हालत में किस तरीके से इस बैंकों के प्राइवेटाइजेशन को रोका जा सकता है?
देखिए, पहली चीज़ तो ये है कर्मचारियों के पार्ट पे कि वो कार्य संस्कृति बदलें। देखिए, जो आपका जो भी कस्टमर आता है वो एक पूर्वाग्रह लेके आता है कि वो सरकारी बैंक में जा रहा है, तो जो ही थोड़ी बहुत भी कमी होती है तो वो नाराज़ हो जाता है और वो ताना मार के जाता है कि साहब सरकारी बैंक है इसलिए ये सब हो रहा है।
हम्म हम्म।
तो ग्राहक के साइड पे मैं मानता हूँ कि एक पूर्वाग्रह है, लेकिन फिर भी कर्मचारियों के पार्ट पे भी कहीं ना कहीं उनके मन में भी ये रहता है कि हम सरकारी कर्मचारी हैं, आपको डिफरेंस लगेगा। देखिए, आप हवाई अड्डे पे जाते हैं तो एयर इंडिया के कर्मचारी का व्यवहार और किसी निजी एयरलाइन के कर्मचारी के व्यवहार में स्पष्ट एक नज़र आता है।
हाँ।
इसी तरीके एचडीएफसी का कर्मचारी या किसी सरकारी बैंक का कर्मचारी, उसके व्यवहार में फ़र्क नज़र आता है। अब आप उसका एक्सक्यूज़ ये लें कि साहब हम मास बैंकिंग कर रहे हैं इसलिए हमारा व्यवहार ऐसे ही ले होगा, वो एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि उसी मास बैंकिंग पे तो आपका सर्वाइवल है, इसीलिए तो आपकी नौकरी है, उसी के लिए आपकी जॉब सिक्योरिटी वाला बढ़िया जॉब आपको मिला हुआ है उसी मास बैंकिंग के कारण या जनधन के कारण या किसान के कारण या एमएसएमई के कारण। तो उनको अपनी कार्य संस्कृति बदलनी पड़ेगी। दूसरा ये है कि कार्य संस्कृति का संबंध जहाँ काउंटर से ज़्यादा टॉप मैनेजमेंट पे है। आज यदि कोई आदमी किसी बैंक के अंदर 500 करोड़ का ऋण प्रस्ताव देता है और देने के बाद कोई अप्रोच नहीं लगाता है, मैं बहुत कड़वी बात कह रहा हूँ, तो वो प्रपोजल 10 साल में भी पास नहीं होगा, उसमें क्वेरीज आती रहेंगी, सवाल पे सवाल ऊपर वाले पूछते रहेंगे और वो पास नहीं होगा।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये जो वर्क कल्चर है जो एचडीएफसी में संभवतः नहीं है, तो वो गवर्नमेंट सेक्टर के जो बैंक है उनको अपनाना पड़ेगा।
हम्म।
तो एक कार्य संस्कृति में बदलाव है, ये करें पहली बात। दूसरी बात ये कि आप जो बात कहना चाहते हैं कि साहब प्राइवेटाइजेशन आम जनता के हक में नहीं है, मुझे कहते हुए दुख होता है कि कम से कम नब्बे प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो ये मानते हैं कि प्राइवेटाइजेशन होना चाहिए। उनको ये लगता है कि प्राइवेटाइजेशन में बेहतर सेवाएं मिलेंगी, हालांकि ऐसा नहीं है, मैं सहमत नहीं हूँ, लेकिन आम जनता का परसेप्शन ये है कि जो सरकारी आदमी है या सरकारी बैंक के लोग हैं वो काम नहीं करते हैं।
हम्म हम्म।
तो ये परसेप्शन चेंज करना होगा।
वो
प्लस जो यूनियन के नेता हैं और बैंक के दूसरे प्रतिनिधि हैं, जैसे WeBankers जैसी संस्थाएं हैं, इनको बीजेपी के जो सांसद है, बीजेपी से मेरा मतलब यह है कि जो भी पार्टी सत्ता में है या आएगी उसके सांसदों से संपर्क रखना चाहिए ताकि वो सरकार तक आपकी बात पहुंचा सके। जैसे मैं देखता हूं सत्तारूढ़ पार्टी के अंदर कई युवा और dynamic member of parliament parliament है, जैसे तेजस्वी सूर्या हैं, बेंगलोर के सांसद हैं, आप उनको अपनी बात समझाएं, वो आगे जाके सरकार तक आपकी बात पहुंचाए, ये ज़रूरी है।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन बैंकों में मेरा अनुभव ये रहा है कि जो नेता हैं, बड़े नेता हैं, वो बैंक के अंदर कंफर्टेबल फील करते हैं, वहाँ उनको मान सम्मान मिलता है, उनकी बात सुनी जाती है, वो पॉलिटिकल गलियारों में उनकी पहुँच नहीं है, तो वो होनी चाहिए।
हम्म।
उनको अपनी बात कहने के लिए सांसदों का सहारा लेना पड़ेगा।
ये जो अभी आपने एक बात बोली, इसी में से प्रश्न निकल रहा है कि जो आम जनता है वो 90% तो ये चाहती है कि हाँ इन लोगों का तो बैंक का जो है प्राइवेटाइजेशन हो ही जाना चाहिए। उस और उसकी वजह यह है कि उनको सरकारी नीतियों से या उससे कोई आपत्ति नहीं, उनको बैंक बैंकर्स के एटीट्यूड से आपत्ति है।
यस।
तो मैं आखिरी सवाल आपसे पूछूंगा, लेकिन उसके पहले आखिरी सवाल भी मैं आपको बता देता हूँ, वो मैं ये जानना चाहता हूँ कि इसमें किस तरीके से उनका एटीट्यूड चेंज किया जाए, व्यवहार कुशलता किस तरीके से लाई जाए ताकि एक आम आदमी जब बैंक में घुसे तो कंफर्टेबल महसूस करे, ये कैसे करें? और इसी से जुड़ा हुआ ये सवाल कि आप भी जीएम रहे, बैंक में लंबे अरसे तक आपने अपनी सेवाएं दी हैं, तो आपने अपने कार्यकाल के दौरान ऐसा क्यों नहीं किया और क्या किया अगर किया है तो?
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये आपको मानना पड़ेगा कि सरकारी बैंक के जो कर्मचारी हैं उनके ऊपर कार्य का ज़्यादा दबाव इसलिए है कि उनके पास मास बैंकिंग है, पहली बात। दूसरी बात जो पहली बात से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो ये है कि सरकारी बैंकों में क्या होता है कि जो उनका प्रतिशत है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस वर्सेस ब्रांचेज, उसमें वो कर्मचारी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस में ज़्यादा लगा देते हैं, तो उन ज़्यादा कर्मचारियों की वजह से क्या है कि ब्रांचेज में स्टाफ नहीं बचता।
हम्म हम्म।
जैसे मैं आपको उदाहरण दूं, अभी पंजाब नेशनल बैंक में दो बैंकों का विलय हुआ है, उस विलय के बाद कर्मचारियों की कोई कमी नहीं होनी चाहिए, लेकिन शाखाओं में आज भी कमी है, बहुत ज़्यादा कमी है।
हम्म हम्म।
उसका कारण ये है कि आपने प्रशासनिक कार्यालय जो हैं उनमें ज़रूरत से ज़्यादा कर्मचारी भर रखे हैं। और आपको यदि मेरी बात का विश्वास नहीं है तो मैं वित्त मंत्री जी से और वित्त मंत्रालय से अनुरोध करता हूं कि वो एक श्वेत पत्र जारी करें कि कितने लोग सरकारी बैंकों में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस में हैं और कितने लोग ब्रांचेज के अंदर है और प्राइवेट बैंकों का कंपैरिजन करें, तो उससे वस्तु स्थिति स्पष्ट हो जाएगी।
हाँ हाँ।
तो ये जो कार्यभार है शाखाओं पे, उससे उनके व्यवहार में चिड़चिड़ापन आ जाता है। लेकिन इसके बावजूद मैं उनसे अनुरोध करूंगा सरकारी कर्मचारियों, सरकारी बैंकों के कर्मचारियों से कि ग्राहक का काम तो आपको करना ही करना है।
हम्म।
तो अब एक मुस्कान और ऐड कर लें उसमें।
<laughs> ये बात
और अभी भी सरकारी बैंकों में बहुत सारे कर्मचारी ऐसे होते हैं, मैंने कई क्लर्क ऐसे देखे हैं बैंक में काम करते हुए कि जिनके व्यवहार से उनको पूरा शहर जानने लग जाता है कि फलां बैंक में फलां कर्मचारी है।
हम्म।
तो एक पर्टिकुलर कर्मचारी को सारे लोग जानते हैं और उसको सम्मान के।
और वो देखिए, वो जब रिटायर हो जाता है, कहीं ट्रांसफर हो जाता है, तो बहुत सारे अकाउंट विड्रॉ हो जाते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल सही बात कह रहे हैं आप, बिल्कुल सच कह रहे हैं।
हम्म। हम्म, ओके।
दूसरा आपका सवाल था कि मैंने महाप्रबंधक रहते हुए क्या किया, तो मैं सोचता हूँ दिलीप पारिक जी आपको इस पर एक और एपिसोड बनाना पड़ेगा, लेकिन मैं एक दो बातें आपको बताना चाहूँगा।
हाँ हाँ। <laughs>
पहली चीज़ तो है कि जब भी मैं मैनेजर रहा तो मैंने अपने यहाँ एक बोर्ड लगाया अपने केबिन पे, उस पर लिखा रहता था आप अंदर आ सकते हैं, आपका स्वागत है। तो मैनेजर के रूप में मेरे केबिन में हर आदमी का स्वागत था।
हाँ, बढ़िया बात।
दूसरा, जब मैं रीजनल मैनेजर होता था या सर्किल हेड होता था तो मैं अपनी मेज पे एक नेम प्लेट सी रखता था, उस पर लिखा रहता था कृपया बैठिए। और मैं जिस भी ब्रांच में जाता था वहाँ मैनेजर की मेज़ पे रख के आता था, उस पर लिखा रहता था कृपया बैठिए, ताकि एक ग्राहक को बैठने के लिए तो हम कहें।
अच्छा। अच्छा, हाँ हाँ। हाँ।
दूसरा, मैं हर लोन के लिए चेकलिस्ट रखता था, समयबद्ध योजना में उनको लोन देता था। और एक इम्पॉर्टेंट बात कि मैं लेट सीटिंग का बड़ा विरोधी था।
हम्म।
मैंने कभी लेट सीटिंग नहीं की। जब मैं खुद नहीं बैठा तो मैंने किसी को बैठाया भी नहीं।
हम्म।
मैं लास्ट से लास्ट छः बजे तक बैठता था।
अच्छा अच्छा।
महाप्रबंधक के रूप में भी मैं छः बजे बाद कभी नहीं बैठा, मुझे याद नहीं आता, और उस वजह से कई प्रबंध निदेशक भी मुझसे नाराज़ रहे, लेकिन मैं लेट सीटिंग नहीं करता था।
ओ।
तो मैंने कोशिश की कि पारदर्शी वर्किंग हो, फास्ट वर्किंग हो, चक्कर नहीं लगवाने पड़े। आप अजमेर से बिलोंग करते हैं, जहाँ मैं लगभग दस साल मैनेजर रहा हूँ, तो आप किसी से भी मेरी वर्किंग के बारे में पूछ सकते हैं।
हाँ।
और मैं पारिक जी आपको फ्रैंकली कहूँ कि मेरी जो पुस्तक है बैंक ऑफ पोलमपुर, वो दरअसल एक डायग्नोस्टिक रिपोर्ट है सरकारी बैंकों की। यदि मैं अपने कार्यकाल में मैंने गलत काम किए होते, मैंने लोगों को चक्कर कटवाया होता, मेरी वर्क कल्चर ख़राब होती, तो शायद मैं किताब डंके की चोट पे किताब नहीं लिख पाता, या डंके की चोट पे आज ये इंटरव्यू नहीं दे रहा होता।
हाँ। <laughs> तो दोस्तों, बैंक ऑफ पोलमपुर पढ़ने के लिए आप अमेजन से इसे मंगा सकते हैं या फिर W W W Ved Mathur dot com से आप संपर्क कर सकते हैं। आज के एपिसोड में बस इतना ही। Thank you very much. Thank you.
धन्यवाद।